नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे। दोस्तों, काफ़ी लोग ऐसे हैं जो Credit Card उनको रिसीव नहीं होता है, बैंक की तरफ से भेज दिया जाता है, blue dart delivery, speed post, इन सब कुरियर से उनके ऑफिस एड्रेस, होम एड्रेस पर डिस्पैच कर दिया जाता है। किसी कारणवश कार्ड रिसीव नहीं होता है, वो लोग घबरा जाते हैं, परेशान होते हैं। आज आपको हम बताएंगे कि अगर आपका कार्ड डिस्पैच हो गया, कुरियर सर्विस ने डिलीवरी नहीं किया तो कैसे दोबारा कार्ड आप पा सकते हो, क्या करना चाहिए। काफ़ी लोगों का कार्ड अभी तक नहीं मिला, वापस चला गया, फिर से आया, नहीं मिला। सही तरीका बताऊंगा, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मेरे साथ खुद हुआ था एसबीआई कार्ड के साथ। हमने क्या किया था, आज हम आपको सब कुछ एकदम Details में बताने वाले हैं। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि video को लाइक करके सपोर्ट कर देना। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। दोस्तों, यहाँ पे हमारा जो Credit Card होता है या डेबिट कार्ड होता है, बैंक अधिकतर जो है आपका जो एरिया होता है उसी के बिहाफ पे आपका डिलीवरी करता है। अगर आप गांव देहात से हैं, ज़्यादा आउट ऑफ साइड से हैं, तो वहाँ पे बैंक जो है स्पीड पोस्ट को चूज़ कर लेता है। अगर दोस्तों आप थोड़े से सिटी के अंडर में आते हो तो बैंक जो है delhivery courier या तो फिर Blue Dart इन सबको चूज़ कर लेता है और इन्हीं के थ्रू आपका अधिकतर कार्ड जो है Blue Dart से ही आता है। बट इसकी पॉलिसी रेगुलेशन बहुत अलग है। आपका कार्ड आपको नहीं मिला, कोई गलती हो गया तो ये लोग वापस कर देते हैं, फिर तरह तरह के बातें बताएंगे। बैंक से ऑफिशियली मेल करवाओ, कस्टमर केयर में कॉल करो, मेल आएगा तो आपको हम देंगे, ऐसी वैसी बातें करते हैं। बट आप लोग एकदम दुखी हो जाते हो कि मेरा कार्ड बन गया, मुझे नहीं मिला, कितना मेहनत किया, वेरिफिकेशन करवाया, सब कुछ किया, सिविल जनरेट किया, वापस चला गया, क्या करें। चलिए हम आपको बताते हैं जो कोई नहीं बताएगा, मेरा एक्सपीरियंस आपके साथ रहेगा। सो यहाँ पे मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बताऊंगा, जो मेरे संग हुआ है उसे अगर फॉलोअप करते हैं, सेम प्रोसेस करेंगे तो कार्ड आपको मिल जाएगा, घबराना बिल्कुल नहीं है। फ्रेंड, यहाँ पे मेरे संग हुआ क्या था दोस्तों, मेरा SBI card first time dispatch हो गया। जब मेरा बना तो मेरा जो एरिया था उस एरिया में Blue Dart सर्विस था ही नहीं। हमारा कार्ड डिस्पैच हुआ, हमारे एरिया के सिटी में आया और वहाँ से वो कार्ड जो है डिलीवरी नहीं किया गया। मेरे पास ना कोई कॉल आया ना कोई मैसेज आया। मैंने कस्टमर केयर में कॉल करना चाहा, मेरे पास तो कार्ड नंबर था नहीं, कॉल कैसे लगेगा। फिर मैंने कॉल किया Blue dart courier service को कि मेरा कार्ड क्यों नहीं मिल रहा है, मैं ऑफिस से ले लूँ। बोला नहीं सर, हम ऑफिस से कार्ड आपको नहीं देंगे, आपको बैंक से ऑफिशियली मेल करवाना पड़ेगा। बट वो बैंक बैंक करते हैं, बट बैंक का मतलब वो खुद बता नहीं पाते हैं कि किस बैंक से मेल करवाना है, समझे ना। नियर बैंक या फिर आपका हेड ऑफिस कहाँ से करवाना है, वो चीज़ों को पूरी तरह से क्लियर नहीं करते हैं। और उनको ये भी नहीं पता होता है कि Credit Card डिपार्टमेंट अलग होता है, बैंक का डिपार्टमेंट अलग होता है, समझे ना। ये दोनों का डिपार्टमेंट अलग होता है, दोनों का काम भी अलग अलग होता है। इसके बाद मैं चला गया तुरंत S B I near bank था, मेरा अकाउंट भी था, मैं वहाँ पे गया। वहाँ पे मैंने, वहाँ पे काफ़ी हद तक भीड़ थी, मैं गया मैनेजर के पास। वहाँ पे जाके मैंने उनसे बोला कि सर मेरा कार्ड आया है और डिस्पैच हो गया है और मेरा जो एरिया है वो कुरियर सर्विस से नहीं आता है, ये कार्ड हमको ये लोग दे नहीं रहे हैं, आप अपनी तरफ से एक मेल कर दीजिए या तो रिक्वेस्ट डाल दीजिए, मेरा कार्ड मिल जाए। तो उन्होंने जवाब क्या दिया, कौन सा Credit Card, Credit Card होता क्या है। मुझे ये बातें सुन के मुझे टेंशन हो गया, मेरे मुझे चक्कर आने लगा ये बातें सुन के। फिर मैं वहाँ से चुपचाप निकल गया, मैं कोई शब्द ही नहीं बोला। फिर मैं बाहर आया तो सोचने लगा कि यार ये क्या मेरे संग मजाक है, ये पर्सन हमसे बोल रहा है कि कौन सा Credit Card, Credit Card होता क्या है। उसने ऐसा शब्द बोला, यकीन मानो करीबन 45 से 50 साल के समथिंग उम्र था, मैनेजर की बात कर रहा हूँ और रियलिटी बता रहा हूँ, एकदम सत्यता बता रहा हूँ, जो आपको यकीन नहीं होगा, बट मैं रियलिटी बता रहा हूँ आपके सामने। फिर से मैं दोबारा गया, बोला सर Credit Card जो बैंक देता है, जिसमें बैंक पैसे डालकर देता है, जिससे हम लोग शॉपिंग करते हैं। तो मैंने उनको गूगल पे सर्च करके दिखाया ए कार्ड, बोला तो एटीएम कार्ड है। बोला नहीं सर, एटीएम कार्ड अलग होता है, Credit Card अलग होता है। मैं सोच में पड़ गया कि ये क्या मेरे संग मजाक कर रहे हैं। फिर मैंने उनसे बोला कि सर मेरा अकाउंट नंबर पहले आप, मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा अकाउंट नंबर आप डालिए अपने सिस्टम में, कंप्यूटर में, देखिए कि मैं आपका कस्टमर हूँ और मुझे बैंक की तरफ से कार्ड आया है। तो मैंने उनको अकाउंट नंबर बताया, बोला हाँ आपका अकाउंट नंबर है, बट कार्ड क्या है, कहाँ से कार्ड आया, कौन सा कार्ड। इस तरह से हमसे बिहेव करने लगे। इसे लगता है कि एकदम गंवार टाइप में कुछ आता ही नहीं है। फिर मैंने क्या किया कि बोला सर एक काम कीजिए, मैं आपको मैसेज दिखा रहा हूँ। मैसेज भी ढंग से वो रीड नहीं कर पा रहे हैं, रियलिटी बता रहा हूँ आपको हम। तो बोले कि हम इसमें क्या कर सकते हैं। बोला सर ठीक है, आप कुछ कर नहीं सकते हैं, कुछ रास्ता तो बता सकते हैं ना हमें। यकीन मानो हमें वहां से किसी टाइप का हेल्प नहीं मिला, किसी टाइप का हेल्प नहीं मिला। मैं वहां से चुपचाप चला आया और मैं सोच में पड़ गया कि मैंने इतना सारा इंफॉर्मेशन मैंने बताया और मुझे एक परसेंट भी जानकारी नहीं मिली, समझे ना। मुझे लगा कि मेरे संग मजाक कर रहे हैं। मैंने इस बात को यहीं पे ख़त्म कर दिया। फिर मेरा कार्ड तो मुझे लेना था, मैंने क्या किया, एक भाई था, हमारे रिलेटिव था, पहचान था, उसके पास कार्ड था। मैं उसके पास गया, बोला ऐसा ऐसा बात है यार, मुझे आप अपने नंबर से कॉल लगाइए, अपने नंबर से कॉल लगाइए और कॉल लगा के आप उनसे बोलिए कि मेरा फ्रेंड आपसे बात करना चाहता है, वो भी एसबीआई बैंक का कस्टमर है, उसके पास Credit Card है। उसने कॉल लगाया, फिर मैंने उसने बोला कि मेरा फ्रेंड बात करना चाहता है, उसका कॉल नहीं लग रहा है, रिक्वेस्ट किया, वो बात करने के लिए रेडी हो गए। ठीक है, कोई बात नहीं है, आप बात कराइए। फिर मैंने उनको ट्रैकिंग नंबर, ईडब्ल्यू नंबर बताया, तो उन्होंने बोला सर आपका कार्ड डिस्पैच हो गया है और आपका एरिया में सर्विस नहीं है, बैंक फिर से कार्ड आपका डिस्पैच करेगा। फिर मैंने बोला सर देखिए मेरी प्रॉब्लम ए नहीं है, मेरी प्रॉब्लम को आप समझिएगा, मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ उसको आप समझिएगा। सर मेरे एरिया में एक कुरियर का सर्विस नहीं है, Blue Dart service मेरे एरिया में है ही नहीं, तो कहाँ से मिलेगा? मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे कार्ड को स्पीड पोस्ट से भेजा जाए। अगर आप लोग नहीं भेज सकते हैं तो मैं इस कार्ड को एक्सेप्ट ही नहीं करूँगा, मुझे चाहिए ही नहीं। तो इसके बाद बोला ठीक है सर, हम यहाँ से आपका एक रिक्वेस्ट डालते हैं, हम कुछ कर नहीं सकते बट आपका रिक्वेस्ट डाल दे रहे हैं। रिक्वेस्ट मैंने फॉरवर्ड किया और इसके बाद उसके दो दिन के बाद मेरे पास मैसेज आया कि आपका जो कार्ड है स्पीड पोस्ट से सेंड कर दिया गया है। फिर इसके बाद करीबन चार से पाँच दिन के बाद मुझे कॉल आया कि आपका कार्ड आया है, आपका कोई पार्सल आया। मैं वहां पे जाके रिसीव कर लिया ऑफिस से ही जाके, क्योंकि गवर्नमेंट कुरियर है, कोई दिक्कत ना, मिल जाता है। तो फ्रेंड मुझे इस तरीके से कार्ड मिला। इसके बाद फ्रेंड अगर आपके संग ऐसा होता है, अगर कुरियर सर्विस बोलता है कि आप बैंक से मेल करवाओ, अधिकतर आपको सुनने में आया होगा, तो फ्रेंड यहाँ पे बैंक में जाओगे, हाँ आप बैंक में कुछ ऐसे पढ़े लिखे ऐसे लोग आ गए हैं, मैं पहले की बात कर रहा हूँ कि जो मुझे लगता है कि जानकारी नहीं था या उनको पता नहीं था, अब ज़्यादा स्मार्ट लोग बैंक में आ गए हैं जिनको अब पता है। अगर अब के टाइम में अगर आप जाओगे तो आपका हेल्प होगा, बट प्राइवेट बैंक आपका ज़्यादा हेल्प करेगा, इतना आप याद रखना, रियलिटी बता रहा हूँ। तो फ्रेंड इस हालात में आप बैंक में जाइए, बैंक अगर आपका सपोर्ट नहीं करता है, अपने रिलेटिव कोई दोस्त फ्रेंड है उससे आप बोलिए कि आप कस्टमर केयर में कॉल लगाइए और हमसे एक बार बात करा दीजिए, अपना ट्रैकिंग नंबर, अपना रिक्वेस्ट बताइए, रजिस्टर नंबर बताइए, वो आपका हंड्रेड परसेंट हेल्प करेंगे। अगर आपके एरिया में कुरियर सर्विस नहीं है तो आप जो आपके एरिया में कुरियर सर्विस है गूगल पे सर्च कीजिए, लिस्ट आ जाएगा, उस कुरियर का नाम बताइए, उससे आपका कार्ड डिस्पैच कर दिया जाएगा। यकीन मानो कोई दिक्कत नहीं होगा। इसके बाद फ्रेंड आप बैंक को मेल करके भी अपनी बातें बता सकते, बट मेल करने में काफ़ी टाइम लगेगा, रिस्पॉन्स आने में काफ़ी टाइम बीतेगा, तो ये काम आप कर लीजिए। तो फ्रेंड इस तरीके से अगर आपका कार्ड आपके होम एड्रेस पर नहीं आया, वापस चला गया, तो बैंक आपको दो बार, दूसरी बार भेजेगा, तीसरी बार भेजेगा। अगर तीसरी बार भी कार्ड आपका नहीं मिला तो बैंक की तरफ से आपके पास कॉल आएगा कि सर आपका जो कार्ड है वो आपके एरिया में क्यों रिसीव नहीं हो रहा है, कुरियर सर्विस है, क्या सर्विस सर, हम किस कुरियर से भेजे, बैंक खुद ही आपको कॉल करके बताएगा। क्योंकि कार्ड जब तक आप मना नहीं करोगे बैंक आपके कार्ड को रोकेगा नहीं, आपको कुरियर करता रहेगा। ये बातें याद रखना। तो फ्रेंड ये जो कहानी मैंने बताया एसबीआई कार्ड वाला, ये दोस्तों करीबन 2017-18 के समथिंग बताया, इतना पुराना बताया। और यकीन मानो फ्रेंड उस मैनेजर को इसके बारे में जानकारी नहीं था। इसके मैंने इसका रिसर्च किया, मैंने पता किया, मुझे ये चीज़ें मालूम चला कि जितना जानकारी मेरे पास आज के टाइम में था, उस टाइम की बात कर रहा हूँ, उसका एक परसेंट भी इनके पास तो कुछ है ही नहीं, समझे ना। मैं इनको बताया सर Credit Card कैसा कार्ड, पहला आंसर कैसा कार्ड। तो फ्रेंड आप ये मत सोचना कि अगर आपके पास जानकारी है तो आज आपसे अधिक जानकारी उन लोग के पास हो सकती है, कभी ये मत सोचना दोस्तों। कुछ ऐसे लोग हैं दोस्तों, मैं जरा खुल के आपको नहीं बता सकता, जो इसके दम पे फ्रेंड आज लग चुके हैं और अच्छे खासे इनकम अर्न कर रहे हैं, समझे ना। अगर रियलिटी बता दूं कि आज के टाइम में अगर एक आदमी अगर नौकरी के लिए अगर जाए, अगर उसका लाइव इंटरव्यू अगर ले लिया जाए तो दूध का दूध पानी का पानी सामने आ जाएगा, कितना इसके अंदर क्या इसका एजुकेशन है, समझे ना। डिग्री तो सभी के पास होती है, बट रियलिटी ये है फ्रेंड, जो लोग हकीकत में रियलिटी पढ़ाई पढ़े हैं उनकी बात ही अलग है। तो ये मेरे संग हुआ था फ्रेंड, जो मैंने एक वीडियो में और भी आपको बताया था। तो यकीन मानो कभी आप दुखी मत होना, अगर आपका कार्ड नहीं आ रहा है तो ये काम जरूर करना। देखिए कोरियर सर्विस गलती नहीं होती है, कोरियर सर्विस जो है उनके पास एक सिक्योरिटी रीजन होता है, वो ऐसा कोई काम नहीं कर सकते। कार्ड गुम हो गया, काम कार्ड अगर खो गया तो बैंक उनके ऊपर एफ आई आर कर सकता है, ये बातें याद रखना। इसलिए कोरियर सर्विस गलती नहीं होती है। इसमें पहली चीज़ होती है, कुछ बैंक के वाले रजिस्टर मोबाइल नंबर नहीं डालते हैं, किस पे कोरियर कॉल करेगा। हाँ, अगर परफेक्ट एड्रेस है तो आपका आ जाता है, बट कार्ड अगर आपका नहीं आ रहा है कुछ एड्रेस गलती की वजह से, तो एक काम जरूर करना, किसी दोस्त को पकड़ के कस्टमर केयर में कॉल करना, चाहे किसी भी बैंक का प्रॉब्लम हो, चाहे एच डी एफ सी हो। अभी हाल ही मेरा एक मित्र था, उसका H D F C bank card नहीं आ रहा था, डिस्पैच हो गया, वापस चला गया। फिर वो हमसे मिला, मैंने कॉल पे कस्टमर केयर में बात किया, मैंने उनको बात कराया, रजिस्टर नंबर बताया, वेरिफिकेशन किया, उन्होंने बताया कि मैम ये कार्ड नहीं आ पा रहा है, कोई और उपाय बताइए। तो वहाँ से रिक्वेस्ट फॉरवर्ड हुआ कि हम यहाँ से आपका कंप्लेंट दर्ज कर रहे हैं और हम कोशिश करेंगे आप दूसरी, किसी दूसरी कुरियर से आपका हम कार्ड डिस्पैच करेंगे। उनका कार्ड जो है स्पीड पोस्ट से आ गया। तो बैंक हमेशा ब्लू डॉट को ही चूज़ करती है और डिलीवरी चूज़ करती है। अगर इनसे आपका नहीं हुआ तो लास्ट, लास्ट ऑप्शन जो है आपका स्पीड पोस्ट रहता है। तो आप बताना जो मैंने बताया सही था या गलत था, अपनी राय कमेंट में देना। तो वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करना, उसमें शेयर कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।